Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज बेसिकली मैं आपके लिए लेकर आया हूं हमारे आठवीं के बच्चों के लिए, ठीक है, S C R shortcut revision series. जैसे कि आप जानते हो यार, हमने आप लोगों के लिए, अ, मतलब आप लोगों के लिए नहीं, सभी के लिए, <laughs> मतलब seventh eight nine tenth students के लिए, अ, S C R video, अ, टेंथ के लिए तो एल एम आर था, लेकिन आप लोग के लिए एस सी आर हमने लॉन्च किया शॉर्टकट रिवीजन कराने के लिए। लेकिन आपको एक छोटा सा चीज़ बताना चाहूँगा कि जिन लोगों के एग्जाम्स ऑलरेडी हो चुके हैं, अगर वो आठवीं के स्टूडेंट्स थे, सातवीं के थे, नौवीं के थे, मैं आपको छोटा सा ये चीज़ बताना चाहूँगा, बार बार बोल रहा हूँ कि अगर आपके एग्जाम्स खत्म हो चुके हैं तो अभी वैकेशंस का फायदा उठा सकते हो, जितना भी हो सके आगे की तैयारी कर लो। क्योंकि क्या होता है ना, जैसे कि हम वैकेशंस में क्या करते हैं, पूरा आराम कर लेते हैं, कोई गलत बात नहीं है, आराम करो, टाइम निकाल के आराम करो, 24 घंटे में से 8 घंटा सो लो, ठीक है, बाकी टाइम पास कर लो, लेकिन एटलीस्ट आधा घंटा से 1 घंटा पूरे दिन में, 24 घंटे में से आधा घंटा से 1 घंटा ना सिर्फ पढ़ाई कर लेना। क्योंकि क्या होता है ना कि आपका ब्रेन एक्टिव रहता है इससे, और दूसरा ये रहता है कि आपको आगे क्या आने वाला है, आपके पढ़ाई में क्या-क्या चीजें हैं वो आपको पहले से ही पता होती है, और बहुत सारे स्किल्स आप सीख के रखो, ये आपको लाइफ टाइम काम आएगा। और ये मैं हमेशा बार-बार आपको बोलता हूँ, स्किल्स के लिए जे आर टॉक्स हमारा चैनल है, उस पर जा सकते हो, एंड बाकी लेक्चर्स के लिए आप हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हो। सातवीं के लिए, आठवीं के लिए, नौवीं के लिए, दसवीं के लिए, हर एक के लिए वीडियोस अवेलेबल है, तो अच्छे से पढ़ाई करते रहना। तो आज क्या लेकर आया हूं, आज हम एक और, अ, वीडियोस लेकर आए हैं आपके लिए, जिसमें हम बात करने वाले हैं जो बच्चे का एग्जाम्स खत्म नहीं हुए, चल रहे हैं या फिर आने वाले हैं। तो मैं आपको बता दूं, आप लोग के लिए हम हर चैप्टर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि आपको रिवाइज करवा सके, और इसीलिए हमने मैथ्स का एक और बेहतरीन चैप्टर जिसका नाम है दोस्तों equation in one variable, one of the easiest chapter. लेकिन बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनको ये चैप्टर को सॉल्व करने नहीं आता, इसके लिए मैं चैप्टर को रिवाइज करवा रहा हूं। 10 मिनट का 15 मिनट का लेक्चर होगा जिसमें पूरा चैप्टर्स को मैं रिवाइज करवा दूंगा बहुत बेहतरीन तरीके से, तो ध्यान से देखना। ये जो चैप्टर है जिसका नाम है दोस्तों Equation in One Variable, इसमें क्या होता है ना, कोई भी Equation दिया रहता है आपको, उसका x का या फिर जो भी वेरिएबल है, x का, y का, p का, जो भी है उसका वैल्यू निकालना होता है। तो सबसे पहले क्या होता है ना, एक इनिशियली एग्जांपल बताता हूं। Let suppose आपको क्वेश्चन दिया है nine plus x is equal to fifteen, nine plus x is equal to fifteen. तो ये आपको ये Equation दिख रहा है। अब इसका नाम Equation in One Variable क्यों रखा है, क्योंकि ये Equation में सिर्फ एक वेरिएबल है जो कि है x। तो या फिर x हो सकता है, या तो y हो सकता है, या तो p हो सकता है, q हो सकता है, कुछ भी हो सकता है अल्फाबेट्स में, लेकिन सिर्फ एक वेरिएबल रहेगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, अगर आप अभी कितने में हो, एट्थ स्टैंडर्ड में, जब आप नाइन्थ में जाओगे, टेंथ में जाओगे, तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने मिलेंगे, nine x plus four y is equal to fifteen. तो यहां पे आप नोटिस अगर करोगे तो यहां पे आपको ना ये एक्स दिख रहा है, यहां पे वाई दिख रहा है, मतलब एक ही Equation के अंदर आपको दो दो वेरिएबल देखने मिल जाएंगे। तो इसके लिए इसको बोलते हैं Equation in two variable. तो एक चैप्टर है आपका टेंथ स्टैंडर्ड में linear equation in two variable, same ninth में भी एक चैप्टर है बेसिक वाला linear equation in two variable. तो इसमें आपके दो दो वेरिएबल है, इसके लिए इसको टू वेरिएबल बोलते हैं। लेकिन आपका एट स्टैंडर्ड में आप देखोगे तो सिर्फ एक वेरिएबल है जिसमें आपको सिर्फ उसी का वैल्यू निकालना होता है। तो हम लोग ने ये चैप्टर को पूरा पूरा पढ़वा दिया है। अगर आप सर्च करोगे यूट्यूब पे eight standard maths chapter twelve equation in one variable, तो lecture by lecture videos one two three करके जो भी है आपको देखने मिल जाएंगे, वहां से आप अच्छे से पढ़ सकते हो। लेकिन रिवाइज आज मैं करा दूंगा ताकि आपको याद आ जाए कि ये चैप्टर में वाकई था क्या, कैसे पढ़ना है और क्या करना है। ठीक है, चलिए शुरुआत कर लेते हैं, ज्यादा टाइम आपका लूंगा नहीं मैं, ठीक है। बहुत ही छोटा वीडियो होता है हमारा और छोटे वीडियोस में ही हम लोग पूरा क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर देते हैं। ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं, एक सेकंड खाली। अब यहां पे ध्यान से देखो, अब इसको आप सॉल्व कैसे करोगे, ये सबसे सिंपल वाला करा रहा हूं। बाय the way ये जो मैं आपको करा रहा हूं ये सबसे सिंपल वाला करा रहा हूं, जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा और हार्ड में पढ़ाऊंगा। देखो सबसे पहले यहां पे देखो, इसमें x का वैल्यू अगर मुझे निकालना है तो x मतलब यहां पे x ले लो, ये x है, लेकिन ये नाइन जो है ना, कभी भी याद रखना वेरिएबल्स को अलग कर दो और नंबर्स को इक्वल के वो साइड अलग कर दो, तो वेरिएबल्स अलग हो जाएंगे, नंबर्स अलग हो जाएंगे, तो आपका आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा देखो, यहाँ पे x को मैंने अलग कर दिया, ये नाइन एक्स के साथ प्लस में है, फिफ्टीन के पास जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्योंकि हम एक चीज जाते हैं इक्वल के ये साइड अगर प्लस उधर जाता है तो माइनस हो जाता है, माइनस का प्लस हो जाता है, मल्टीप्लाई का डिवाइड हो जाता है, डिवाइड का मल्टीप्लाई हो जाता है। ये हमने बहुत पहले आपको पढ़ाया हुआ है। तो x is equal to ये फिफ्टीन इक्वल के ये साइड पहले से ही था, लेकिन नाइन फिफ्टीन के पास आ जाएगा तो ये माइनस बन जाएगा, तो ये हो गया फिफ्टीन माइनस नाइन, तो x is equal to fifteen में से नाइन गया कितना बचेगा, सिक्स। आ गया आंसर खत्म, यही आंसर है। है कि नहीं, कितना सिंपल। मतलब यार लोग बस सोचते हैं कि यार कैसे करना है, लेकिन मैं आपको तरीका बता रहा हूं कैसे करना है। अगर आप एक तरीका अगर सीख लेते हो, कंसेप्ट अगर सीख लेते हो ना, कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती, कितना भी बड़ा एग्जाम्पल। एक एग्जाम्पल करा रहा हूं थोड़ा सा बड़ा वाला, जो एक्चुअल में एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, इस तरीके का एग्जाम्पल फटाफट से देख लेते हैं। ठीक है, ये तो मैंने आपको बस सिंपल इसलिए करा ताकि आपका कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाए। अब आते हैं थोड़ा सा असली वाले एग्जाम्पल पे, थोड़े से हार्ड वाले एग्जाम्पल पे। क्या क्वेश्चन है देखो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूं। क्वेश्चन इस प्रकार है, समझ लो, नाइन एक्स माइनस फोर, ठीक है, चलो nine x minus four is equal to six x plus six x plus twenty nine. ये ऐसे एग्जाम्पल्स एग्जाम में पूछने के चांसेस होते हैं। करना क्या है, जैसे आपको मैंने एक चीज बताया, कभी भी वेरिएबल्स जो होते हैं ना उसको एक साथ रख लो और जो नंबर्स होते हैं उसको एक साथ रख लो। कैसे रखोगे, ये नाइन एक्स एक वेरिएबल है, ये सिक्स एक्स एक वेरिएबल है, तो ये नाइन एक्स और सिक्स एक्स को साथ में रखो। ये नाइन एक्स इधर ही है ना, तो ये नाइन एक्स को ऐसे रखा मैंने, ये सिक्स एक्स को ना नाइन एक्स के पास लेकर आ जाओ, तो ये बीच में इक्वल था, तो ये सिक्स एक्स क्या है, पॉजिटिव है ना, इसके आसपास कुछ माइनस नहीं दिख रहा है, मतलब ये पॉजिटिव है। ये पॉजिटिव को उठा के नाइन एक्स के पास जब लेके आओगे, सिक्स एक्स को उठा के नाइन एक्स के पास लेके आओगे तो ये माइनस बन जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, nine x minus six x बन गया। ठीक है, बीच में इक्वल था, लिख दिया बीच में इक्वल। अब इक्वल के ये साइड में सिक्स एक्स तो चला गया, तो क्या बचा, ट्वेंटी नाइन बचा है पॉजिटिव में, लिख दिया ट्वेंटी नाइन पॉजिटिव में। लेकिन ये माइनस फोर इक्वल के ये साइड था, अब ये माइनस फोर को उठा के ट्वेंटी नाइन के पास लेके आओगे तो माइनस का बन जाएगा प्लस, तो ट्वेंटी नाइन प्लस फोर हो जाएगा। समझ में आया? इसको सॉल्व कर लो, nine x minus six x, nine x में से छह एक्स गया कितना बचेगा, थ्री एक्स बचेगा, बीच में इक्वल है, ट्वेंटी नाइन प्लस फोर कितना होता है, थर्टी थ्री होता है। अब देखो x will be equal to thirty three divide by three हो जाएगा, therefore x will be equal to eleven. आ गया आंसर कितना बेहतरीन तरीके से, x का वैल्यू कितना आ गया, इलेवन आ गया, है कि नहीं सिंपल। तो ऐसे एग्जांपल्स आपके एग्जाम में पूछेंगे और, और भी दो तीन एग्जांपल मैं करवा देता हूं आपके लिए, इजी हो जाएगा और रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। चलो एक बहुत ही हार्ड एग्जांपल ले रहा हूं, ये उम्मीद करता हूं कि आपको हार्ड नहीं लगेगा जिस तरीके से मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। ध्यान से देखो, सबसे पहला क्वेश्चन मैं लिख देता हूं यहाँ पे, टू ब्रैकेट में है एक्स माइनस थ्री, ठीक है, is equal to three by five is equal to three upon five x plus four, ठीक है। ये आपका क्या है, ये आपका क्वेश्चन दिया हो, इसको आपको कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले एक चीज हमेशा फोकस रखना कि हमेशा जब भी कोशिश रहना, मतलब कोशिश, अ, करना कि आपको कोई भी ऐसा एग्जांपल दिखे जिसमें नीचे कुछ नंबर है, मतलब फ्रैक्शन में कुछ नंबर है, तो और इसके साइड कुछ नहीं है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना। ये फाइव जो है ना, ये इस साइड है ना, तो फाइव को ना इधर भेज दो, तो ये क्या हो जाएगा एक्चुअल में यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये फाइव मल्टीप्लाई बाय टू कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। ये ब्रैकेट में एक्स माइनस थ्री है, ठीक है, इज इक्वल टू ये फाइव तो उधर चला गया तो अकेला थ्री बच गया वहां पे, और इसके साथ में है एक्स प्लस फोर। समझ में आ गया? अब मल्टीप्लाई कर लो, ten ten multiply by x, bracket solve करते हैं ना हम लोग, तो टेन मल्टीप्लाई बाय एक्स हो जाएगा टेन एक्स, माइनस है बीच में, टेन मल्टीप्लाई बाय थ्री हो जाएगा thirty, is equal to three multiply by x three x, three multiply by four is twelve. ये हो गया। अब ये सीधा हो गया। अब इसको एक्स एक्स वाले को साथ में रख दो, नंबर नंबर वाले को साथ में रख दो, तो थ्री एक्स और टेन एक्स साथ में आ जाएगा, ten x minus three x हो जाएगा, इज इक्वल टू ये ट्वेल्व उधर ही है, थर्टी उधर आएगा तो प्लस थर्टी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टेन एक्स में से थ्री एक्स गया सेवन एक्स बचेगा, ट्वेल्व प्लस थर्टी कितना होता है फोर्टी टू होता है, therefore x will be equal to forty two divide by seven, तो देयरफॉर एक्स कितना आ जाएगा, x is equal to seven six forty two होता है, तो एक्स का आंसर आ गया सिक्स। कितना सिंपल है, ये देख के कितना हार्ड लगता है और बहुत सारे लोग इसको देख के छोड़ देते हैं एग्जाम में, नहीं करते हैं यार बहुत हार्ड है कौन करेगा, लेकिन ट्रस्ट में देखो कितना एक दो तीन चार पांच छह, छह स्टेप में आपका आंसर आ गया, मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट लगेगा, एक या दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन आएगा, आप एग्जाम में बहुत बेहतरीन तरीके से इसको सॉल्व करके दिखा सकते हो। है कि नहीं कितना ईजी कंसेप्ट इस चीज का, क्लियर है। तो ये पूरा चैप्टर्स ऐसे हमने सॉल्व करवाया हुआ है। अगर आपके कन्वीनियंस के लिए मैं और दो एग्जांपल करवा देता हूं, फिर हम लोग आज का जो रिवीजन है इसको स्टॉप करेंगे, ठीक है। और दो एग्जांपल करवा देता हूं ताकि आपको और बेहतरीन तरीके से रिवाइज हो जाए। इसको आप लिख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो और रिवाइज कर लेना, ठीक है। चलो अभी मैं इसको मिटा देता हूं, हो गया ये, ओके। अब मैं और थोड़ा सा अलग टाइप का एग्जाम्पल करवाता हूं, और कैसे एग्जाम्पल्स एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं, शॉर्टकट रिवीजन में आपको मैं सब चीज करवा देता हूं। देखो ध्यान से देखना, लेट्स सपोज एक और क्वेश्चन दिया है आपको, क्या दिया है क्वेश्चन? अब ये देखो, ये वाला क्वेश्चन ऐसे बहुत सारे पूछते हैं अपॉन वाले लोग इसको नहीं कर पाते हैं, लेकिन मैं आपको करवा दूंगा। X minus nine x minus five is equal to, नीचे है ऊपर है फाइव, नीचे है सेवन, फाइव बाय सेवन। आपने देखा ऐसा एग्जाम्पल?
देख के बहुत हार्ड लगता है, है कि नहीं, लेकिन सबसे ज्यादा सिंपल यही होता है। बस करना क्या होता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। कभी भी आपको ऐसा दिख गया तो क्रॉस कर लो। सेवन इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, सेवन जो है ये पूरे इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसको ब्रैकेट में डाल दो, seven multiply by x minus nine, बीच में इक्वल है, ये फाइव इसके साथ पूरा मल्टीप्लाई हो जाएगा तो फाइव ब्रैकेट में एक्स माइनस फाइव, ये हो गया, हो गया सिंपल ना। अब इसको सॉल्व कर लो ना, seven multiply by x seven x, बीच में minus seven multiply by nine is sixty three, बीच में equal, five multiply by x is five x, five multiply by minus five is minus twenty five. Variable variable एक साथ, नंबर नंबर एक साथ, सेवन और फाइव एक्स, तो सेवन एक्स और ये फाइव एक्स इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो seven x minus five x हो गया, इज इक्वल टू ये माइनस ट्वेंटी फाइव उधर पहले से ही था, ये माइनस सिक्सटी थ्री उधर आएगा तो प्लस सिक्सटी थ्री हो जाएगा, ठीक है। सेवन एक्स में से फाइव एक्स गया, कितना बचेगा, टू एक्स बचेगा, is equal to sixty three minus twenty five, twenty minus twenty five plus sixty three मतलब क्या होता है, sixty three minus twenty five, तो इसका आंसर आएगा थर्टी एट, करेक्ट है, थर्टी एट हो जाएगा। ओके, अब two x is equal to thirty eight, therefore x will be equal to thirty eight divide by two, तो x will be equal to कितना हो जाएगा, थर्टी एट डिवाइड बाय टू मतलब नाइनटीन, तो x का वैल्यू कितना आ गया, नाइनटीन आ गया। कितना आसानी से निकाल लिया आपने, देखो x का वैल्यू नाइनटीन आ गया। तो ऐसे भी एग्जाम्पल्स एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आप लोग बिंदास उसको सॉल्व कर सकते हो, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। अब एक और टाइप का एग्जाम्पल आपको एग्जाम में पूछ सकता है, जो कि है आपको एक Equation दिया रहेगा, जैसे कि आपको यहां पे दिया हुआ है x minus four is equal to three, क्या दिया हुआ है, x माइनस फोर, ठीक है ना, x minus four is equal to three, ये आपको एक क्या दिया हुआ है, Equation दिया हुआ है, और आपको पूछा है कि x का जो वैल्यू है, इसमें जो x का जो वैल्यू है वो या तो माइनस वन है, या तो सेवन है, या तो माइनस सेवन है, और आपको पूछा है decide, decide whether the solution, whether the solution, मतलब इसमें से कोई एक उसका सॉल्यूशन है तो क्या है उसका सॉल्यूशन, वो आपको डिसाइड करना है। तो क्या करना होता है ऐसे केस में, कभी भी ऐसा कुछ क्वेश्चन आए जिसमें एक Equation दिया और x के कुछ वैल्यूज दिए और आपको ये चेक करना होगा कि इसमें से कौन सा उसका आंसर है, कौन सा उसका सॉल्यूशन है, तो कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले वो Equation को लिख लो यहाँ पे, x minus four is equal to three, ये हमारा Equation है, लिख लिया। अब इसमें एक एक करके x का वैल्यू डालो, तो सबसे पहले x का वैल्यू क्या दिया, माइनस वन, तो x की जगह पे क्या लिख लोगे, माइनस वन लिख दो, माइनस वन लिख दिया, इधर माइनस फोर हो गया इज इक्वल टू थ्री, तो ये माइनस वन माइनस फोर कितना होता है, माइनस फाइव होता है, minus five is equal to three हो गया, तो ये minus five is equal to three होता है क्या, नहीं, तो ये हमारा रॉन्ग है, मतलब हमारा ये आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरा चेक करो, दूसरा क्या है हमारा, इसमें हम लोग ने क्या किया, पुट, इसमें हमने क्या किया, put x is equal to minus one किया ना, हमने इसमें क्या किया, x is equal to minus one लिया। अब यहां पे हम लोग पुट करेंगे, put x is equal to बीच वाला सेवन लेता हूं मैं, ठीक है। तो Equation क्या है, x minus four is equal to three है, यहाँ पे x की जगह पे क्या लूंगा, सेवन, तो seven minus four is equal to three, यानी सेवन माइनस फोर थ्री होता है, तो थ्री is equal to three आ गया, तो three is equal to three आ गया, मतलब ये हमारा सॉल्यूशन है, दोनों इक्वल हो गए ना, तो दोनों साइड इक्वल हो गए, मतलब ये हमारा सॉल्यूशन है, मतलब x is equal to seven is the solution of my equation, ये क्या हो गया, हमारा सॉल्यूशन हो गया। वैसे अगर तीसरा भी चेक करना चाहोगे तो चेक कर सकते हो, तीसरा क्या है, माइनस सेवन, तो x is equal to क्या लोगे, माइनस सेवन लोगे, put x is equal to minus seven. Equation क्या है हमारा, X minus four is equal to three हमारा Equation है, करेक्ट है। इसमें x की जगह पे अभी क्या लोगे, माइनस सेवन लोगे, तो minus seven minus four is equal to three, minus seven minus four कितना होता है, माइनस इलेवन होता है, minus eleven is equal to three. ऐसा होता है क्या? नहीं होता है, इसके लिए ये रॉन्ग है, मतलब ये हमारा Equation नहीं है। तो करेक्ट आंसर is ये वाला, x is equal to seven is the correct answer, जो हमारा सॉल्यूशन है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ गया होगा। और ये पूरे एंटायर चैप्टर में यही सब टाइप के एग्जांपल्स है, या तो ऐसे एग्जांपल्स पूछेंगे या तो आपको डायरेक्ट ऐसे जो मैंने तीन सॉल्व करवाए वैसे एग्जांपल्स पूछेंगे। अलग-अलग तरीके से मैंने जितने थे मैंने सॉल्व करवा दिए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे तरीके से इसका रिविजन हो गया होगा। और ज्यादा जानकारी के लिए और ज्यादा अगर आपको पढ़ना है तो मैं आपको एक और चीज बता दूं कि हमने पूरा का पूरा यहां पे मैं बता देता हूं प्रैक्टिस सेट जो है, ठीक है ना, प्रैक्टिस सेट, ये चैप्टर का दो ही प्रैक्टिस सेट है, एक है आपका 12.1, ठीक है ना, प्रैक्टिस सेट नंबर 12.1 और दूसरा है 12.2। ये दोनों ही प्रैक्टिस सेट हमने पूरा का पूरा सॉल्व करवाया हुआ है दोस्तों। आपको बस जाना है हमारे यूट्यूब पे और सर्च कर लेना है chapter number 12 equation in one variable, आपको lecture number 1, lecture number 2, lecture number 3 ऐसे वीडियोस देखने मिल जाएंगे। या तो प्लेलिस्ट में चले जाओ, मैथ्स के स-, '8th Maths के फोल्डर में चले जाना, उसमें आपको ये चैप्टर ढूंढ लेना है और आराम से बैठ के पढ़ाई कर लेना है। 3 से 4 लेक्चर होता है, मुश्किल से आधा घंटा भी नहीं लगेगा, आप पूरा पूरा लेक्चर पढ़ लोगे तो आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का वीडियो, जिसमें हमने आपको पूरा शॉर्टकट रिवीजन तरीके से आपको पूरा चैप्टर को रिवाइज करवा दिया। उम्मीद करता हूं ये आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। क्लियर है? तो आज के लिए इतना। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, यूजफुल लगा है, तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ठीक है, जितना हो सके शेयर कर लेना। फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना यार, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। बाजू में बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.